जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जब भी कोई कंपनी bonus share issue करती है तो उसके बाद उसके शेयर्स का प्राइस कम क्यों हो जाता है तथा वो जो शेयर्स का प्राइस कम होता है वो किस हिसाब से कम होता है, अर्थात bonus share देने के बाद शेयर्स के प्राइस का adjustment किस तरह किया जाता है, वह आप इस वीडियो में सीखने वाले हैं। वीडियो बहुत कमाल की होने वाली है आपके लिए, पूरा देखिएगा, काफ़ी कुछ सीखने और जानने को मिलेगा आपको आज के इस वीडियो में। और अगर वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यह जो bonus shares होता है इसका मतलब क्या होता है, पहला मतलब समझ लीजिए। देखिए bonus का मतलब ही हो गया कि एक्स्ट्रा, अर्थात कंपनी कुछ आपको एक्स्ट्रा share दे रही है। अच्छा, कंपनी bonus देती ही क्यों है? देखिए जब कंपनियों को डिविडेंड देने का मन नहीं करता है तो कंपनियां अपने शेयर होल्डर्स को bonus देकर बहला फुसला देती है, समझ गए। अब समझिए कि यह जो bonus shares दिया जाता है वो किस तरह दिया जाता है। तो जब भी कोई कंपनी bonus share issue करती है तो किसी फिक्स्ड रेशियो में जारी करती है। जैसे मान लीजिए वन इस टू वन के रेशियो में दिया जाएगा, हो सकता है कि कोई कंपनी वन इस टू टू के रेशियो में bonus दे, हो सकता है कि टू इस टू वन के रेशियो में दे, या two is to three, three is to two, या कुछ मोस्ट पॉपुलर रेशियोज हैं। कंपनियां सामान्यतः इसी रेशियो में से bonus share issue करती हैं। अब समझिए वन इस टू वन का मतलब हुआ कि one extra for every one share, मतलब हुआ कि एक share पर आपको कंपनियां एक share एक्स्ट्रा दे रही है। वन इस टू टू का मतलब हुआ कि दो शेयर्स पर कंपनियां एक share एक्स्ट्रा दे रही है। यहाँ समझेंगे टू इस टू थ्री का मतलब हुआ कि प्रत्येक तीन share पर दो share कंपनी आपको एक्स्ट्रा दे रही है। मतलब ये कि यह जो राइट साइड वाला लिखा हुआ है, जैसे राइट साइड में एक लिखा है, राइट साइड में दो लिखा है, राइट साइड में तीन लिखा है, तो जो राइट साइड वाला हिस्सा होता है वो आपके पास होता है, वो आपका शेयर्स होता है। मतलब आपके पास तीन शेयर्स हैं और जो लेफ्ट साइड वाला होता है वो कंपनियाँ देने वाली होती हैं, अर्थात यह जो लेफ्ट साइड वाला होता है वह कंपनियाँ आपको एक्स्ट्रा bonus के तौर पर दे रही हैं। मतलब यहाँ अगर समझे वन इस टू टू का क्या मतलब हुआ, तो मतलब ये हुआ कि आपके पास दो शेयर्स हैं और कंपनी इस पर एक share एक्स्ट्रा दे रही है। उसी तरह टू इस टू वन का ये मतलब हुआ कि आपके पास एक शेयर्स हैं और कंपनी आपको एक share पर दो share एक्स्ट्रा दे रही है। यहाँ समझेंगे टू इस टू थ्री का मतलब हुआ कि आपके पास तीन शेयर्स हैं और तीन शेयर्स पर कंपनी दो share एक्स्ट्रा दे रही है। मतलब आपके पास कितने भी शेयर्स हो सकते हैं लेकिन उनमें से प्रत्येक तीन शेयर्स पर ही दो share एक्स्ट्रा मिलेंगे। यहाँ तक आप बातें समझ गए, वेरी गुड, काफ़ी कुछ आप समझ गए। अब समझिए कि इसका बेनिफिट क्या होता है। मतलब जब भी कोई कंपनी bonus share issue करती है तो उसका share होल्डर्स को क्या लाभ मिलता है। तो समझिए, सबसे पहला लाभ तो यही होता है कि नंबर ऑफ शेयर्स आपके पास जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं, और जब आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाते हैं तो कंपनियां डिविडेंड देगी तो आपको डिविडेंड ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि आपको पता है डिविडेंड तो नंबर ऑफ शेयर्स के हिसाब से मिलते हैं। आपके पास जितने ज़्यादा शेयर्स होंगे उतने ज़्यादा डिविडेंड मिलेगा। अब समझिए इसके नुकसान क्या क्या हैं। अगर कंपनी bonus shares देती है तो इसके कुछ नुकसान भी हैं। सबसे पहला नुकसान तो ये कि कंपनी का जो शेयर्स प्राइस होता है वो कम हो जाता है, share price bonus share मिलने के बाद ऑटोमेटिक कम हो जाते हैं। और दूसरा बात, आपका जो इन्वेस्टमेंट होता है, इन्वेस्टमेंट बढ़ना चाहिए क्योंकि कंपनी bonus दे रही है, लेकिन आपका इन्वेस्टमेंट नहीं बढ़ता है, इसका मतलब कंपनी आपको बहला फुसला रही है। और जाहिर सी बात है, अगर कंपनी bonus भी दे रही है और आपका शेयर्स का प्राइस भी बढ़ जाए तो उससे अच्छा फिर कंपनी डिविडेंड ही नहीं देते, फिर bonus देने का क्या मतलब हुआ। bonus इसीलिए कंपनियां देती हैं कि वह आपको डिविडेंड नहीं देना चाह रही हैं। यहाँ तक आप बातें समझ गए। अब हम लोग आते हैं उस मेन मुद्दे पर कि bonus share मिलने के बाद share का प्राइस किस तरह एडजस्ट किया जाता है, प्राइस का adjustment किस तरह होता है। समझिए, मान लीजिए हम इसमें से एक रेशियो चुनते हैं। मान लीजिए हमने यह रेशियो चुना वन इस टू टू का। वन इस टू टू का मतलब हुआ कि यह जो लेफ्ट साइड वाला, सॉरी राइट साइड वाला लिखा गया वह आपके पास है और जो शेयर्स लेफ्ट साइड में है वो कंपनी देने जा रही है। तो जो लेफ्ट साइड वाला शेयर्स होता है अर्थात जो कंपनी दे रही है उसको हम लोग ऊपर लिखते हैं और जो शेयर्स आपके पास है उसको नीचे लिखते हैं। अब इसको हम लोग डिवाइड कर देते हैं तो वन में जब हम लोग टू से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा पॉइंट फाइव और इसमें हम लोग एक ऐड कर देंगे। तो जब पॉइंट फाइव में हम लोग एक ऐड करेंगे तो हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। अब यह जो 1.5 हुआ इससे जो शेयर्स प्राइस होगा उसमें डिवाइड कर देंगे और वो जो रिजल्ट आएगा वो एक शेयर्स का प्राइस हो जाएगा। अर्थात bonus shares मिलने के बाद वह शेयर्स का नया प्राइस होगा। आपको एक एग्जांपल के माध्यम से समझाते हैं, यहाँ समझिए। मान लीजिए किसी कंपनी का share price है सौ रुपया और कंपनियाँ उस पर वन इस टू टू का bonus देने जा रही है, तो उसके जब bonus दे देगी तो उसके बाद शेयर्स का प्राइस कितना होगा समझिए। उसके बाद शेयर्स का प्राइस होगा, आपका शेयर्स का जो प्राइस है उसमें जो उस कंपनियां bonus देने जा रही है उसको इस तरह से आप कैलकुलेट कर लीजिए, वन इस टू फाइव आएगा। वन इस टू फाइव से यहाँ हम लोग डिवाइड कर देंगे, आपका आंसर आएगा सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, यानी कि bonus shares देने के बाद एक share का प्राइस हो जाएगा sixty point sixty six point six six. मान लीजिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, किसी कंपनी का share price है पाँच सौ रुपया और कंपनी उस, उस पर टू इस टू थ्री का bonus अनाउंसमेंट करती है। तो जब टू इस टू थ्री का bonus अनाउंसमेंट करती है तो इसका जब हम लोग हिसाब करेंगे तो समझिए इसमें भी क्या होगा कि जो कंपनी bonus देती है उसको ऊपर रखते हैं और जो आपके पास शेयर्स होता है उसको नीचे रखते हैं, और जब इसको डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स। इसमें हम लोग वन जोड़ेंगे तो हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स, हम लोग वन पॉइंट सिक्स सिक्स होगा लेकिन हम लोग वन पॉइंट सिक्स लेकर चलते हैं। इसमें क्या होगा, जो शेयर्स प्राइस है उसमें हम लोग इससे वन पॉइंट सिक्स से डिवाइड कर देंगे तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो हो जाएगा तीन सौ बारह पॉइंट फाइव रुपया, यानी कि bonus shares बाद जब प्राइस का सेटलमेंट किया जाएगा तो वो होगा तीन सौ बारह रुपया पाँच पैसा। अब देखिए प्राइस का adjustment इसी पर होगा, लेकिन हो सकता है bonus shares मिलने के बाद जब शेयर्स कंपनी ओपन हो बाजार में तो प्राइस एक दो रुपया ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि वो तो आपको पता है कंपनी का share price demand and supply के हिसाब से ऊपर नीचे होते रहता है, लेकिन रियल में जो प्राइस का adjustment होगा वो इसी पर होगा, चाहे इस पर होगा। ओके, एक और आपको एग्जाम्पल देते हैं। मान लीजिए प्राइस इसी को रखते हैं, share price पाँच सौ रुपया है और bonus देती है तीन अनुपात दो के रेशियो में। तो मैंने बार बार कहा कि जब भी कंपनियां bonus issue करती हैं तो जो bonus दिया जाता है उसको ऊपर लिखते हैं और जो आपके पास शेयर्स है उसको नीचे लिखते हैं और उसको डिवाइड करते हैं, आ जाएगा डेढ़ वन पॉइंट फाइव और इसमें एक जोड़ते हैं तो जब इसमें एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा टू पॉइंट फाइव और इस टू पॉइंट फाइव से जो share price है उसमें डिवाइड कर देंगे तो जब डिवाइड करेंगे तो आपका रिजल्ट आ जाएगा दो सौ रुपया। यानी कि जब कोई कंपनी थ्री टू टू का bonus देगी उसके बाद जो share का adjustment होगा वो दो सौ रुपया पर होगा, यानी कि एक share का प्राइस दो सौ रुपया हो जाएगा। तो यहाँ तक आपको बातें समझ में आ गई। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने जितनी बातें बताई आपको सभी बातें समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन रह गया हो तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं, मैं सबके comment का रिप्लाई देता हूँ। और अगर पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।